इंदौर की विधानसभा 5 सियासत का नया अखाड़ा बन चुकी है। यहाँ पर पिछले दिनों करीब 35 नाराज नेताओं ने विधायक महेंद्र हार्डिया के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। वहीं अब और कुछ नाराज नेताओं ने अपनी नाराजगी एक पत्र के जरिए खून का अंगूठा लगाकर जाहिर की और उन्होंने बीजेपी आलाकमान को लेटर सौंप दिया है। देखिए इसी पर हमारी खास रिपोर्ट।
इंदौर की विधानसभा 5 में छिड़ा महासंग्राम, कुछ और नेताओं ने जाहिर की अपनी नाराजगी, खून से अंगूठा लगाकर आला कमान को सौंपा लेटर। पिछले दिनों करीब 35 नेताओं ने की थी बैठक। बैठक में नेताओं को तवज्जो देने की उठी थी मांग। एमपी के विधानसभा चुनाव को कुछ ही दिन बचे हैं, ऐसे में इंदौर की विधानसभा में अलग ही घमासान छिड़ गया है। यहाँ के भाजपा नेताओं ने अपनी नाराजगी खुलकर पार्टी आला कमान के सामने रखना शुरू कर दी है। भाजपा नेता राजा कोठारी, अश्विन उज्जैनकर, आकाश राठौर, राजेश जोशी ने खून का अंगूठा लगाकर लेटर आला कमान को भेजा है। विधानसभा 5 के वार्ड क्रमांक 49 के भाजपा नेता राज कोठारी का कहना है कि उनकी लगातार उपेक्षा की जा रही है, इसीलिए उन्हें यह कदम उठाना पड़ा।
का आयोजन रखा विधानसभा कार्यकर्ता सम्मेलन का। उस कार्यकर्ता सम्मेलन के अंदर मैं बूथ शक्ति केंद्र क्रमांक पाँच का अध्यक्ष हूँ, मेरे अंडर में पाँच बूथ है। ये मेरे साथ आकाश राठौर जी है, ये पिछड़ा मोर्चा के मंडल महामंत्री है। इसी अश्विन उज्जैनकर जी पिछड़ा मोर्चा के उपाध्यक्ष है मंडल के। इसी प्रकार राजेश जोशी जी किसान मोर्चा के नगर कार्यकारिणी सदस्य इस साथ में है, अभी आ नहीं पाए। ये सभी लोगों को कोई भी मौखिक रूप से एक फोन नहीं गया, इस कारण कोई भी कार्यकर्ता विधानसभा के जो इस कार्यकर्ता सम्मेलन में नहीं गए। राष्ट्रीय नेतृत्व भी कार्यकर्ताओं के अभी बैठक में बोल के गया है कि राष्ट्रीय नेतृत्व भी बोल के गया कि कार्यकर्ताओं को ही लो, कार्यकर्ता ही चुनाव जिताएगा। लेकिन यहाँ के जो नेता हैं उन नेताओं को ये चीज़ बिल्कुल समझ में नहीं आ रही, वो अपने आप को सर्वबड़ी नेता समझ रहे हैं। तो इसलिए हमको ये दुख बड़ा दर्द और ये हम इस लेटर के माध्यम से राष्ट्रीय नेतृत्व और प्रदेश नेतृत्व को हम भेज रहे हैं।
वहीं जब इस मामले में विधायक महेंद्र हार्डिया की राय जानी गई तो उन्होंने नाराज कार्यकर्ताओं को भाजपा संगठन से जवाब तलब करने की बात कही।
ये विधायक आमंत्रित नहीं करता किसी कार्यक्रम के लिए, भारतीय जनता पार्टी का संगठन आमंत्रित करता है। मैंने आज तक किसी कार्यकर्ता को आमंत्रित नहीं किया। जो जिनकी नाराजगी वो संगठन से बात करें। ये विधायक आमंत्रित नहीं करता किसी कार्यक्रम के लिए, भारतीय जनता पार्टी का संगठन आमंत्रित करता है। मैंने आज तक किसी कार्यकर्ता को आमंत्रित नहीं किया। जो जिनकी नाराजगी वो संगठन से बात करें।
आपको बता दें कि कुछ दिन पहले विधानसभा 5 के करीब 35 नाराज नेताओं ने एक होटल में बैठक की थी और उन्होंने प्रत्याशी चयन में उनकी राय को तवज्जो देने की बात कही थी। ऐसे में अब की बार पुराने भाजपा नेताओं की यह नाराजगी सामने आने के बाद बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। Bureau report, MP news, Indore.